वेलकम दोस्तों, UFC का नेक्स्ट पेपर भीव इवेंट, UFC 247 9 फेवरी को होने वाला है, मैन इवेंट जोन जोन्स और डॉम्निक रेज के बीच है, जोन जोन्स 205 पॉंड के लाइट हेवीवेड चैंपियन है, वहीं डॉम्निक रेज उनके टाइटल चैलेंजर होंगे, जोन्स जोन्स और डॉम्निक रेज दोनों अमरिकन फाइटर हैं, दोनों फाइटर अभी तक अन्डिफिटेट हैं, अपने करियर में दोनों अभी तक नहीं हा रहे हैं, जहां जोन्स जोन्स का ये 28वा मुकाबला होगा, डॉम्निक रेज अपना 13वा मुकाबला खेलेंगे, पिछले मैच में क्रिस वाइड मैन को नॉक आउट करके हराया था जोन्स को 84.5 इंच का रीच एडवांटेज है वो अपोजिट फाइटर को नजदीक नहीं आने देते हैं और यहीं उनकी सबसे बड़ी खुवी है और उनका सबसे बड़ा हत्यार भी है टॉम्निक रेज को के हाथ में नॉक आउट पावर है और लेकिक्स भी मारते हैं अगर उनके पास कोई चांस है तो फर्स्ट राउन में ही है जोन्स जोन्स फर्स्ट राउन में अपजीट प्लेयर को रीड करते हैं थोर टाइम लेते हैं और बाकी राउंड में डॉमिनेट करते हैं और अगर मौ टारगेट करना चाहिए केवल सैंटोस ने उनके पैर को टारगेट किया था और काफी हद तक वो सक्सेस्फुल थे ट्रॉम्निक रेज का मैच को पेस भी सेट करना पड़ेगा मैच अच्छा होगा पर जोन जोन के पास मेरी बात मानिये दोस्तों उनके पास काफी हथियार है ये मैच जीतने के और मैच खतम करने के क्या होता है at UFC 247 मैं उसका रिव्यू वीडियो जरूर अप्लोड करूंगा ये वीडियो आपको कैसा लगा सेर कीजिए लाइक कीजिए और सब्सक्राइब कीजिए ये वीडियो आपको कीजिए